नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल Higher Education में एक बार फिर आपका स्वागत है और मैं हूं आपका दोस्त राहुल। आज की इस वीडियो में चर्चा करने जा रहे हैं BA LLB, BBA LLB का कंप्लीट Admission Process। अगर आप ip university में इस साल अप्लाई कर रहे हैं तो क्या चेंजेस आए हैं और 2023 के अंदर आप लोगों का Admission Process कैसे होने वाला है। तो बिना टाइम वेस्ट करे जल्दी से स्टार्ट करते हैं हमारा ये वीडियो। सो जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं, यह अकेडमिक ब्रोशर है इस साल का जो कि ip university ने रिलीज़ करा है और अभी फ़िलहाल में जो कोर्सेज ओपन है आप लोगों के लिए अप्लाई करने के लिए वो है national level based entrance exam के ऊपर होने वाले कोर्सेज के अंदर एडमिशन, जैसे कि integrated BA LLB and BBA LLB। अगर आप इंटीग्रेटेड लॉ करना चाहते हैं, यानी कि जस्ट आफ्टर क्लास ट्वेल्थ लॉ करना चाहते हैं, तो ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन है आप लोगों के लिए दिल्ली के अंदर। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया समझेंगे, ठीक है, और कौन-कौन सी कॉलेजेस है जो ऑफर कर रहे हैं, कैसे आप इसमें प्रोसीड करोगे, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है हमारा जो CLAT का एग्जाम है ऑलरेडी कंडक्ट हो चुका है सेशन 2022 के अंदर फॉर द सेशन 2023। जी हाँ, अब आप लोगों को अगर इस साल अप्लाई करना है तो आपने अगर CLAT का एग्जाम 2022 के नवंबर दिसंबर में दिया था तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे अभी जो आप लोगों के लिए डेट्स अवेलेबल है, यहाँ पे जो डेट मेंशन है, डेट्स है 23 को अपना Application फॉर्म ओपन हुआ था, थर्टी ऑफ अप्रैल यहाँ पे मेंशन करा गया है, लेकिन जब आप इनका Application फॉर्म इनके पोर्टल पे खोलोगे तो 30 मार्च ही लास्ट डेट दिखा रहा है। सो आप प्लीज़ एक बार जाके अपना Application फॉर्म के लिए अंदर वहाँ पे लॉगिन कर लेना। लॉगिन करने के लिए आपको करना क्या होगा, क्लिक करना है आपको, आ, मतलब ipu admission पे क्लिक करना है। यहाँ पे इनकी वेबसाइट पर जाएंगे, वेबसाइट पर जाने के बाद एडमिशन पोर्टल पर जाएंगे। यहाँ से पोर्टल पर जाने के बाद आपको यहाँ से इनका Application फॉर्म मिल जाएगा, ipu registration 2023 यहाँ पे क्लिक करना है। देन यहाँ से आप अपना फ्रेश कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन करेंगे। एक प्रॉपर वीडियो मैंने बनाया था कि कैसे आप लोगों को यहाँ का Application फॉर्म फिल करना होता है, वो आप एक बार ज़रूर जाके गो थ्रू कर लेना। तो CLAT के Application फॉर्म यानी कि LLB के लिए अगर आप अप्लाई कर रहे हैं, BLLB के लिए, इवन LLM के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, तो उसके लिए भी आपका भी Application फॉर्म ओपन है, जाके Application फॉर्म अपना फिल कर लीजिए। अब बात करते हैं यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ऐसा कुछ ऐसा वो नहीं है कि आपको बहुत ज़्यादा रफ एंड टफ कुछ मांगा गया है। बेसिकली आपके पास बस होना चाहिए क्लास ट्वेल्थ के अंदर 50%, ठीक है, 50% होना चाहिए और आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और LLM के लिए भी यहाँ पे मान मेंशन करा गया है कि 55% आप लोगों की ग्रेजुएशन के अंदर होनी चाहिए। तो मैं दोनों को ही कंसिडर करके चल रहा हूँ, LLM and LLB के लिए। तो आप मेक श्योर कि आप इसको देख लेंगे अच्छे तरीके से और गो थ्रू कर लेंगे अपने ब्रोशर के अंदर जाके। अब बात करते हैं Admission Process के बारे में कि Admission Process आप लोगों का कैसे होता है एंड कौन यहाँ पे अप्लाई कर सकता है। तो 100% जो यहाँ पे एडमिशन आप लोगों के होने वाले हैं वो CLAT के बेसिस पे होंगे, ठीक है। मैं आप लोगों को पहले बता दूं, there will be are no CET for LLB courses. तो यहाँ पे आप लोगों को अगर आपने LLM के लिए अगर आप जा रहे हैं तो आपको CLAT PG के स्कोर पे एडमिशन मिलने वाला है।
और अगर आप LLB के लिए जा रहे हैं, यानी कि BA LLB integrated LLB के लिए जा रहे हैं, तो CLAT यूजी के बेसिस पे आप लोगों को यहाँ पे एडमिशन मिलने वाला है। सबसे पहले आपको इनका रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल करना है जो कि है पंद्रह सौ रुपये का। पंद्रह सौ रुपये का ये जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म है आप फिल करेंगे। उसके बाद आप लोगों को इनकी काउंसलिंग के अंदर एक हज़ार रुपये का जो है फॉर्म अलग से फिल करना होता है। दैट मीन्स कि अभी जो आप लोगों की रजिस्ट्रेशन चल रही है, जो मैंने भी आपको दिखाया था ऑनलाइन यहाँ पे, इस रजिस्ट्रेशन को करते टाइम आप लोगों से पंद्रह सौ रुपये की डिमांड करी जाएगी। देन उसके बाद जब आप लोगों का काउंसलिंग का प्रोसेस स्टार्ट होगा, सेंट्रलाइज काउंसलिंग बोलते हैं जिसको, उसके लिए आपको एक हज़ार रुपये अपने पे करने पड़ेंगे। After confirmation of receipt having paid the counselling participation fee for MBA integrated law and LLM, उसके बाद आप लोगों का आगे का जो है प्रोसीजर स्टार्ट हो जाता है। अब प्रोसीजर क्या है, इस बार कुछ चेंजेस आए हैं। पहले क्या हुआ करता था कि आप लोगों को जब कोई कॉलेज अलॉट हो, होता था तो उस टाइम पे आपको चालीस हज़ार रुपये पे करने पड़ते थे। इस बार आपको सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ पे करने पड़ेंगे for reserve your seat in IP university. ठीक है, तो थोड़ा सा काउंसलिंग का प्रोसेस आप लोगों को यहाँ पे समझा देता हूँ। जैसे ही आप इनका पंद्रह सौ रुपये का एप्लीकेशन फॉर्म फिल करेंगे, फिर आप एक हज़ार रुपये का एप्लीकेशन फॉर्म फिल करेंगे। इस एक हज़ार के एप्लीकेशन फॉर्म से आपको चॉइसेस दी जाएगी कि आप किस किस कॉलेज में ip university के अप्लाई करना चाहते हैं लॉ के लिए। जैसे कि आपने डाल दिया ऊपर U S L L S डाल दिया, university school of legal studies. ठीक है, तो ये आपका मेन कैंपस होता है। U S L L S जो है आपका मेन कैंपस होता है ip university का। इसके अंडर में जो एफिलेटेड कॉलेजेस हैं उनकी लिस्ट भी आप लोगों को दी जाएगी पोर्टल पे। तो उस पोर्टल में आप अपनी प्रेफरेंस सेट करेंगे कि भाई फर्स्ट नंबर पर मैं इस कॉलेज को रखूँगा, सेकंड पे इसको रखूँगा, थर्ड को इसको रखूँगा। जितना अच्छा आपका CLAT का रैंक होगा उतना ही आपको चांसेस होगा कि आपकी टॉप प्रायोरिटी का कॉलेज आपको अलॉट कर दिया जाए। जैसे इसकी सीट फिल होगी आपको सेकंड इसका कॉलेज मिल जाएगा। जैसे इसकी सीट फिल हो जाती है तो आपका जो जिस हिसाब से रैंक है उस हिसाब से आपकी चॉइसेस आगे फिल होती चली जाती हैं। तो जैसे ही आपको यहाँ पे कोई कॉलेज अलॉट हो जाता है, लेट्स से कि आपको फर्स्ट राउंड डिक्लेयर हुआ जिसके अंदर उन्होंने आपको पहला जो है प्रेफरेंस अलॉट कर दिया है, या फिर थर्ड नंबर का कॉलेज, एक अगर हम फ्रीज और फ्लोट के बारे में भी समझें तो आपको जैसे कि थर्ड राउंड में एक, एक थर्ड नंबर का कॉलेज अलॉट हो गया फर्स्ट राउंड के अंदर, देन आपको सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ देने पड़ेंगे to participate in next round for an upgradation. कि भाई मेरे को तीसरे नंबर का कॉलेज मिला है लेकिन मैं सेटिस्फाई नहीं हूँ, मैं ट्राई करना चाहता हूँ नेक्स्ट राउंड में मेरे को इससे कोई अच्छा कॉलेज मिल जाए। तो यहाँ पे स्टूडेंट क्या करेगा, सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ अपना ऑनलाइन पोर्टल पे पे करेगा। देन उसके बाद उसको नेक्स्ट राउंड में प्रोसीड करने का चांस दिया जाता है। अब जब आप नेक्स्ट राउंड में जाते हो तो ऐसा नहीं है कि आपके पास ये जो कॉलेज है नहीं रहेगा, ये कॉलेज भी आपके पास एज इट इज़ रहेगा, लेकिन अगर आपको दूसरे नंबर का कॉलेज अलॉट हो गया तो ये कॉलेज आप इसके अंदर दोबारा से अपनी सीट क्लेम नहीं कर सकते हैं। तो ये है काउंसलिंग का प्रोसेस जो भी आपको गो थ्रू करना है। बहुत सारे फेजेस आते हैं इसके अंदर, round one, round two, round three, इस तरीके से आप लोगों को इनकी काउंसलिंग अटेंड करनी होती है। इस बार फोर्टी थाउजेंड की जगह भाई थोड़ा सा वजन बढ़ गया है, सिक्सटी थाउजेंड का आपको जो है अमाउंट पे करना पड़ेगा।
तो ये है काउंसलिंग का प्रोसीजर, जिसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे फ्लोट लिखा हुआ है, फ्रीज लिखा हुआ है। ये चीज़ें मैं आप लोगों को अपकमिंग टाइम में बताऊंगा। अगर आप चाहते हैं कि भाई प्रॉपर आपको काउंसलिंग मिले, आप गाइडेंस चाहते हैं, तो आप नीचे मैंने एक फॉर्म दिया है आपको एडमिशन सपोर्ट का, उसको फिल कर लीजिए। एंड आप पर्सनल अटेंशन चाहते हैं, कुछ ज़्यादा ही आपको ज़रूरत है, तो आप हमारा एडमिशन सपोर्ट जो कि हमारे Application पे अवेलेबल है वो एनरोल कर सकते हैं उसके अंदर। तो हम आपको टिल दी एडमिशन इसमें कंप्लीट सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं रिगार्डिंग दी लॉ एडमिशन। आप एक्स वाई जी किसी भी एडमिशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं IP University के अंदर, तो उसके कंप्लीट एडमिशन सपोर्ट आप लोगों को हमारे थ्रू मिलेगी till the admission, from beginning, from application form filling to your counselling procedure, complete details आपको मिलती रहेंगी। सो उसके लिए आप गो थ्रू कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखेंगे रिपोर्टिंग भी आपका आगे का प्रोसीजर होता है। जब आपने सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ पे कर दिया, देन बाकी की जो फीस होती है, रिमेनिंग फीस आप लोगों को पे करनी होती है after the reporting on your college, at your college. अब हम बात करते हैं नंबर ऑफ सीट्स के बारे में। अगर आप यहाँ पे अप्लाई करते हैं तो देखिए यहाँ पे ना मेन कैंपस के अंदर इनकी जो सीट्स इनटेक है वो 60 सीट्स है BA LLB के लिए, BBA LLB के लिए 40 सीट्स हैं, LLM के लिए 40 सीट्स है। तो यहाँ पे इनकी स्पेशलाइजेशन भी मेंशन कर रखी है, जिसके लिए सेपरेट यहाँ पे इनका सीट इनटेक दिया हुआ है, ठीक है। तो आपको देख लेना है कि सेशन 2023 के अंदर यहाँ पर जो सीट इनटेक है, इन्होंने क्या करा कि पहले ओवरऑल 40 सीट्स थी, अब यहाँ पे क्या हो गया 20 सीट्स LLM के लिए, कॉर्पोरेट लॉ के लिए 20 सीट्स कर दी है, IPR के लिए 20 सीट्स। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पे अपना मेन कैंपस के अंदर अप्लाई कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं बाकी कैंपस के अंदर कितनी कितनी सीट्स अवेलेबल हैं। तो आप अगर इस चीज़ को लेकर कंफ्यूज है कि IP University के अंदर मैं कॉलेजेस में अप्लाई करूँ तो कितने कॉलेजेस के ऑप्शन मेरे को मिलेंगे, तो यहाँ पे आपके पास बहुत सारे कॉलेजेस हैं जिनको आपको अपने प्रेफरेंस शीट के अंदर भरना होता है। लेकिन कौन सा कॉलेज आपकी लोकेलिटी के हिसाब से आपके लिए टॉप कॉलेज रहेगा, कौन से कॉलेज की ज़्यादा हाई कट ऑफ जाती है, इसकी एक प्रेफरेंस आप लोगों को एडवांस में क्रिएट करना पड़ेगा और अभी से इसके ऊपर आप अपना वर्कआउट शुरू कर दीजिए, क्योंकि बहुत जल्दी इनका ऑनलाइन काउंसलिंग का प्रोसीजर जो है वो स्टार्ट होने वाला है। तो एक कॉलेज है हमारे पास CPJ चंद्रप्रभु जैन कॉलेज नाम से, 180 सीट्स इनकी जो है BA LLB के अंदर है, 120 सीट्स इनकी BBA LLB के अंदर है। DIRD कॉलेज होलंबी खुर्द के अंदर ये नरेला साइड कॉलेज पड़ता है आपका। Akhilesh Das Gupta institute of technical management, ये आप लोगों का जो कॉलेज है शास्त्री पार्क के पास लोकेटेड है। आपके पास कापासेड़ा का फेयरफील्ड कॉलेज FIMT नाम से है। Geeta Ratan institute of business school Rohini के अंदर कैंपस लोकेटेड है। आइडियल इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट ये करकरडूमा के अंदर है। Maharaja Agrasen, Maharaja Surajmal, Trinity institute of professional studies and यहाँ पे आपके पास है विवेकानंद विप्स कॉलेज, जो कि most one of the most popular college है IP University का। तो नंबर ऑफ सीट्स भी देख सकते हैं, मैक्सिमम सीट जो है यहाँ पे विप्स कॉलेज ही होल्ड कर रहा है अपने पास लॉ के लिए। इसके बाद आपके पास DME, GIMS college, greater Noida, KCC college, Trinity institute of, इनके दो कैंपस है, एक द्वारका के अंदर, ये जो कॉलेज है आपका ग्रेटर नोएडा वाला ऑप्शन है आपके पास। यूनाइटेड कॉलेज ऑफ एजुकेशन ये भी ग्रेटर नोएडा के अंदर लोकेटेड है।
अब बात कर लेते हैं LLM के लिए। तो LLM आपके पास जो है ip university के अंदर वेब्स कॉलेज के अंदर अवेलेबल है, महाराजा अग्रसेन के अंदर है, F I M T and C P J college के पास भी LLM कोर्स आपके पास ऑफर करा जाता है। तो इसके लिए भी आपको प्रॉपर अपनी चॉइस फिलिंग करनी पड़ेगी कि फर्स्ट नंबर पे कौन सा कॉलेज रख रहे हो, सेकंड पे कौन सा रख रहे हो। इस तरीके से आप आगे इसमें प्रोसीड करते हैं। स्ट्रक्चर के बारे में बात कर लेते हैं। तो ये आपका जो फीस स्ट्रक्चर है ये मेन कैंपस के बिहाफ पे लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। मेन कैंपस के अंदर आपकी जो फीस लगती है one lakh two thousand fees लगती है आपकी LLM के लिए। एंड BA LLB के लिए जब आप अप्लाई करते हैं तो LLB के लिए आपकी जो सीट है one lakh twelve thousand fees main campus की रहती है। इसके अलावा जो अदर कॉलेजेस हैं उनका फीस स्ट्रक्चर यहाँ पे मेंशन करा गया है। और ये जो आप फीस देख रहे हो ये सिर्फ इनका कॉलेज की फ़ीस है, इसके अलावा इनके यूनिवर्सिटी के चार्जेस इसके अंदर ऐड हो जाते हैं। तो कोई स्टूडेंट अगर ब्रोशर के अंदर देख के बोलता है कि भाई आपका जो फीस स्ट्रक्चर है एक लाख चौदह हज़ार चौदह सौ रुपये यहाँ पे मेंशन है, लेकिन आप हमसे ज़्यादा क्यों ले रहे हो, तो मेक श्योर कि आप एक बार अच्छे से गो थ्रू कर ले ब्रोशर को, क्योंकि यूनिवर्सिटी के चार्जेस भी आप लोगों को यहाँ पे पे करने होते हैं। इसके अलावा जो इनके मिसलेनियस चार्जेस होते हैं उनको मिला के आपका जो फीस है वो बढ़ जाता है। तो ये चीज़ें भी आप लोगों को देख लेनी है पहले से ही। तो ये है फीस स्ट्रक्चर जो कॉलेजेस का यहाँ पे मेंशन करा गया है लॉ के लिए, ये है LLM का फीस स्ट्रक्चर एंड बाकी ये है आप लोगों का LLB का फीस स्ट्रक्चर। इसके अलावा इसके अंदर आपको जैसे कि मैंने बताया था कि आपको इसमें ऐड कर लेना है अपना यूनिवर्सिटी का चार्ज जो कि यूनिवर्सिटी मेंशन करके रखती है ब्रोशर के अंदर। तो ये है आप लोगों की BA LLB की कंप्लीट डिटेल्स। जो स्टूडेंट कंफ्यूज है कि भाई एडमिशन प्रोसेस कब स्टार्ट होगा, कैसे हमको अप्लाई करना है, तो भाई आपको कोई पर्सनल इंटीमेशन नहीं देगी university. You have to work out yourself और आपको ही एक एक चीज़ के ऊपर ध्यान रखना पड़ेगा अगर आप ये अपना साल वेस्ट नहीं करना चाहते और ip university को टारगेट कर रहे हो एडमिशन के लिए, तो मेक श्योर कि आप इनकी एक एक डेट को अच्छे से फॉलो करें। बाकी अगर आपको एडमिशन सपोर्ट की ज़रूरत है और आप इस साल अप्लाई कर रहे हैं या फिर अपकमिंग ईयर के अंदर लॉ के लिए अप्लाई करेंगे तो CLAT की प्रिपरेशन भी आप Higher Education के साथ कर सकते हैं ऑफलाइन मोड के अंदर। के अंदर हम कंप्लीट प्रिपरेशन आपको CLAT की करवाएंगे ताकि आपको ip university के अंदर एक टॉप कॉलेज के अंदर अच्छे से एडमिशन मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरीके के एजुकेशन कॉन्टेंट के साथ। Bye bye, take care, thank you so much.